हेलो फ्रेंड, आज हम लोग एचपी के लैपटॉप के अंदर में जो आपका सी फाइल जो होता है उसको पार्टीशन कैसे करते हैं उसके बारे में आज हम लोग जानने वाले हैं। ये आप देख सकते हैं, ये हमारा जो सी फाइल है इनको पार्टीशन कैसे करते हैं तो इसके बारे में आज हम लोग जानने वाले हैं। तो चलते हैं, चल के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप दिस पीसी पर आ जाइएगा और राइट क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप राइट क्लिक करते हैं तो आपको बहुत सारा ऑप्शन यहाँ देखने को मिल जाएगा। ये आप देख सकते हैं, बहुत सारा आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। शो मोर ऑप्शन में चले जाएंगे। जैसे ही आप शो मोर ऑप्शन में जाएंगे तो आपको यहाँ देख सकते हैं, आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो मैनेज में चले जाएंगे। यहाँ पे मैनेज पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइप का कंप्यूटर मैनेजमेंट लोकल का पूरा जितना भी इसमें रहता है सारा चीज़ आपको ओपन हो जाएगा। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि सिस्टम टूल्स स्टोरेज वगैरह का सारा चीज़ आपको दिख जाएगा। तो आपको डिस्क मैनेजमेंट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप डिस्क मैनेजमेंट पे क्लिक करते हैं, विंडोज सी फाइल है वो आपका शो कर रहा है। तो आप क्या करेंगे, ईजिली आप सबसे पहले यहाँ पे ऐसे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप राइट क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो श्रिंक वॉल्यूम पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप श्रिंक वॉल्यूम पे क्लिक करते हैं तो थोड़ा सा टाइम लेगा ये। थोड़ा सा टाइम के बाद ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका ऑप्शन आ गया। ये जो शो करता है ये एमबी में शो करता है। आपका फ्री स्पेस जो है ये आपका तीन लाख छियानवे हज़ार सात सौ एक बाकी है। तो आप कितने का, आप जो फोल्डर बनाना चाहते हैं वो कितना एमबी का फोल्डर बनाना चाहते हैं तो उस हिसाब से आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं ले लेता हूँ कि हमारे पास चार जीबी के आसपास है, तो मैं यहाँ पे इतना एमबी का एक फ़ाइल बनाना चाह रहा हूँ। तो मैं डायरेक्ट इसको सेट कर लेंगे अपने हिसाब से। उसका श्रिंक पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम श्रिंक पर क्लिक करते हैं तो थोड़ा सा टाइम लेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा 192 जीबी का हमारा एक फ़ाइल बन चुका है। लेकिन ये क्या है कि अनलोकेटेड है। तो अनलोकेटेड फाइल है तो इनको लोकेटेड कैसे करेंगे, यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको अनलोकेटेड फाइल है। तो इसको लोकेटेड करने के लिए आप इस पर क्लिक करेंगे, न्यू सिंपल वॉल्यूम पे चले जाएंगे। जैसे ही हम यहाँ जाते हैं तो आपको इस टाइप का विजार्ड ओपन होएगा। इसको आप नेक्स्ट कर देंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट करते हैं तो आपका जो फाइल है तो वो फ्री स्पेस आपको इतना बच जाएगा। आपका जो साइज है वॉल्यूम का वो इतना हो जाएगा। ये सारा चीज़ आपको बता देगा। उनके बाद से यहाँ पे आपका फाइल है, जो फाइल का अपना का नाम है तो डी फाइल का अपना आपका ये फाइल जो बन रहा है वो फाइल का नाम डी रहेगा। अगर आप चाहे तो अपने हिसाब से कुछ भी डाल सकते हैं। यहाँ बहुत सारा ऑप्शन रहता है तो आप जो चाहे वो डाल सकते हैं। तो डी है तो हमने डी पे करके फिर नेक्स्ट कर देंगे, फिर इसको नेक्स्ट कर देंगे, फिर इनको फिनिश कर देंगे। जैसे ही हम फिनिश करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा डी फाइल शो कर रहा है। तो चलते हैं, चल के हम वहाँ देखते हैं पीसी के अंदर में। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इसको पीसी को यहाँ देख सकते हैं आप, द पीसी को इसको हम ओपन करेंगे। जैसे ही हम ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि द पीसी आपको दिख रहा है, जो कि ये हमारा फाइल एक बन चुका है। फाइल तो मैंने बना दिया है। अभी मैं चाह रहा हूँ कि ये फाइल हमको नहीं चाहिए तो मैं इसको डिलीट करना चाह रहा हूँ, तो इसको हम डिलीट भी आसानी के साथ कर सकते हैं। तो चलते हैं, चल के आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से आप डिलीट करते हैं। तो यहाँ से मैंने इसको कट कर दिया। इस पर आप जैसे ही राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप राइट क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। शो मोड ऑप्शन पे चले जाएंगे, मैनेज पे चले जाएंगे। मैनेज पे जाने के बाद आप डायरेक्ट फिर सीधा डिस्क मैनेजमेंट पे ये आपको दिख रहा है, डिस्क मैनेजमेंट पे चले जाएंगे। ठीक आप इसी तरह डी फाइल है ना, डी फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर दिख रहा है आपको। जैसे ही आप राइट क्लिक करते हैं तो आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा। आपको ऑप्शन ओपन का मिल जाएगा, एक्सप्लोर का मिल जाएगा, फॉर्मेट वगैरह का, सिंक्रो श्रिंक वॉल्यूम का, डिलीट वॉल्यूम दिख रहा है आपको यहाँ पे। यहाँ पे डिलीट वॉल्यूम पे आप क्लिक करेंगे और इसको आप डिलीट कर देंगे। यहाँ पे आप डिलीट करेंगे, जैसे ही आप डिलीट कर, करते हैं तो डिस्क मैनेजमेंट यहाँ पे आपको बता रहा है, यहाँ पे ये हमारा डिलीट हो गया। डिलीट तो हो गया यहाँ पे, लेकिन अनलोकेटेड बता रहा है। तो इस केस में क्या रहता है कि यहाँ हमारा पे दिखा रहा है अनलोकेटेड, तो अभी मैं यहाँ पे क्या होगा, ये आप देख सकते हैं यहाँ से उड़ गया है, लेकिन अभी भी हमारा फाइल वहाँ बना हुआ है। को अनलोकेटेड फाइल को अभी क्या है कि ये तो हमारा फाइल बना हुआ है, यहाँ पे देख रहे हैं हमारा पूरा शो नहीं कर रहा है, two eighty three G B show कर रहा है और हमारा one ninety two G B ये साइड में, इसको हम इसमें ऐड करना चाह रहे हैं। तो इस पर हम क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और जैसे ही हम राइट क्लिक करते हैं ना तो यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। एक्सटेंड वॉल्यूम आपको दिख रहा है, एक्सटेंड वॉल्यूम पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप एक्सटेंड वॉल्यूम वॉल्यूम पे क्लिक करते हैं तो आपको नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा, आप नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे जो आपका जो फाइल जो बना हुआ है, ये अपना फाइल का जितने एमबी का आपका फाइल बना हुआ है, स्पेस इतना है इतना है, वो सारा चीज़ आपको यहाँ पे दिख जाएगा। यहाँ पे आप फिनिश कर देंगे। जैसे ही आप फिनिश करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पे से आपका डी फाइल जो है वो हट गया है और ये सी फाइल के अंदर में आपका यहाँ पे देख सकते हैं आप अटैच हो गया है। तो आप इस तरह से इनका पार्टीशन कर सकते हैं और उस पार्टीशन को डिलीट करके आप अपने C drive में अटैचमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं फिर तब इसी तरह के वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।